हेलो दोस्तों, Polytechnic Learning77 क्लासेस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से यूपी Polytechnic entrance exam का admit card download करेंगे। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप चाहे आप अपने mobile में और चाहे आप कंप्यूटर या लैपटॉप में, सभी में मैं मेथड बताऊंगा जिसके द्वारा आप आसानी से अपने mobile हो चाहे लैपटॉप हो चाहे आपका कंप्यूटर हो, उसमें सभी में आप आसानी से अपना admit card download कर पाएंगे। एक एक स्टेप ब-, बहुत ही बारीकी से मैं हर एक चीज़ पॉइंट समझाते हुए जाऊंगा। सो वीडियो को दोस्तों प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देखें त-, ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएं। अगर फिर भी कोई आपको डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में छोड़ देना, आप बता देना, मैं उसको फिर और भी, ए, दूसरे वीडियो में फर्दर एक्सप्लेन कर दूंगा। दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले तो आप यहाँ पर इस वेबसाइट का नाम आप जानते भी होंगे, अगर नहीं भी जानते हो तो आपको क्या करना है, सिंपल सा आपको गूगल पर जाना है और यहाँ पर गूगल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है सरकारी रिजल्ट। क्या सर्च करना है दोस्तों, सरकारी रिजल्ट। ये देख रहे होंगे सरकारी रिजल्ट, आपको यहाँ पर ये सर्च करना है। जैसे ही आप सरकारी रिजल्ट सर्च करेंगे इस तरीके के यहाँ पर ये देखिए कर्सर, अ, आ रहा होगा सरकारी रिजल्ट, ये डब्ल्यू डब्ल्यू सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, ये ऑफिशियल वेबसाइट है सरकारी रिजल्ट की। इस पर आप आसानी से क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप आसानी से क्लिक करेंगे इस तरीके की वेबसाइट, ये इंटरफेस इस तरीके का आ जाएगा। दोस्तों सरकारी रिजल्ट के अलावा भी बहुत सारे मेथड है, मैं वो आपको एक, एक स्टार्टिंग और शॉर्ट मेथड जिसमें आपको परेशान ना होना पड़े और आसानी से आप download कर पाएँ, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है jeecup admit card 2022। यहाँ पर देख रहे होंगे jeecup admit card 2022, इस पर दोस्तों भी आप क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ से भी क्लिक करिए। ये देखिए जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे आप आसानी से यहाँ पर ये jeecup जो है एंट्रेंस एग्जाम का सारा का सारा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए ये पहली लिंक है, यहाँ पर देख रहे होंगे admit card download, इस पे यहाँ से आप क्लिक करके भी डायरेक्ट पहुँच सकते हैं। यहाँ आप किस तरीके से वीडियो वगैरह देख सकते हैं, ये जो भी है न्यू एग्जाम डेट सब कुछ यहाँ पर अपडेट है। आपको दोस्तों किसी पर भी क्लिक नहीं करना है। आपको यहाँ पर आप देख, देख सकते हैं कि jeecup official website click here, आपको इस पर क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है ना। इस पर ऑफिशियल वेबसाइट वाले पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये है दोस्तों official website joint entrance exam council polytechnic Uttar Pradesh. दोस्तों अब मैं आपको बता दूं, ये तो आप, आप कह रहे होंगे कि सर आप तो कह रहे हैं कि मैं आप लैपटॉप में भी और सॉरी लैपटॉप कंप्यूटर या फिर mobile फ़ोन, तो ये तो mobile फ़ोन तो है नहीं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपके राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स दिख रहे होंगे। सबसे पहले आप क्रोम में जाके जिस तरीके से ये गूगल पे उसी तरीके से आप अपने क्रोम में जा करके ए, ओ, सरकारी रिजल्ट आपको सर्च करना है। वहाँ पर दोस्तों एक ये देखिए, जैसे इसी तरीके का ये देखिए यहाँ पर शॉर्ट में दिख रहा है ना ये क्रोम, इसी तरीके से वहाँ पर आपके mobile में भी यहाँ पर दिख रहा होगा देख लीजिए ध्यान तरीके से, यहाँ पर तीन डॉट, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एक आएगा डेस्कटॉप मोड करने का ऑप्शन। डेस्कटॉप मोड पे आप क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे तो वहाँ पर सही का निशान दिख जाएगा। ऐसे सही का निशान जब वो हो जाए उसी पे, तो इसी तरीके का इंटरफेस आपके सेम mobile में ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरीके का सेम mobile, mobile में इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से ओपन करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, देखिए दो तरीके से यहाँ पर है download करने का। अगर आपके पास केवल रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप किस तरीके से download करेंगे, और अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ है तो भी आप download कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो एक जेन्युइन तरीका है जिससे आप अपना फॉर्म लॉगिन भी कर दें, उसी तरीके का मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर दो लिंक हैं। सबसे पहले तो एक यहाँ पर है registered candidate sign in jeecup, इस पर भी आप क्लिक करेंगे तो ऑफिशियल जो जिस तरीके से आपने फॉर्म भरा था, करेक्शन किया था, उस तरीके से आ जाएगा। और डायरेक्ट आप admit card यहाँ से इस लिंक इस पर क्लिक करेंगे, admit card आप jeecup 2022, तो इससे डायरेक्ट आप उसी जगह पहुँच जाएंगे, ठीक है ना। चलिए मैं इसी पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए इस पे जब आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो क्या होता है, यहाँ पर इस पे क्लिक करेंगे तो आपसे क्या-क्या मांगेगा, तो इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो इसमें आपका मांगा जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर और इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ। और यहाँ पर आपको पासवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको पासवर्ड नहीं याद है तो आपको यहाँ से जाना है। अगर आपको पासवर्ड, ठीक है ना, अगर आपको पासवर्ड नहीं याद है तो फिर क्या करना है कि यहाँ नहीं याद है तो आपको download admit card पे क्लिक करना है। अगर आपको पासवर्ड याद है तो यहाँ पर registered candidate sign in jeecup, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जब स्टार्टिंग से जिस तरीके से आपने करेक्शन किया था ना, उस तरीके का ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Mobile लैपटॉप सेम सभी में ऐसे ही होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना होगा, यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना होगा और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी ये जो नीचे कैप्चा दिया हुआ है यहाँ पर आपको डालना होगा। चलिए मैं यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर फिल करता हूँ। ये मैंने एप्लीकेशन नंबर फिल कर दिया। यहाँ पर मैं पासवर्ड फिल करता हूँ। दोस्तों सारे चीज़ें आपको बहुत ही सावधानी पूर्वक करनी है, अगर थोड़ी सी भी मिस्टेक होगी तो ये प्रॉब्लम कर सकता है। दूसरी बात मैं यहाँ पर बता दूं, अभी मैं ये भी बताऊंगा कि mobile में कहाँ कहाँ किस चीज़ की प्रॉब्लम होती है उसका भी सॉल्यूशन मैं बता दूंगा दोस्तों, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो आपको सारी चीज़ें फिल करनी है कि जो जो चीज़ें यहाँ पर क्राइटेरिया मांगी हुई हैं तो वो आपको पहली चीज़ें आसानी से आपको फिल करनी है, आपको ज़्यादा, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर आप फिल करेंगे और यहाँ पर आपको साइन इन पर क्लिक करना है। ये जो नीले कलर का दिख रहा है ना, इस पर साइन इन पर जैसे आप दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ठीक है, यहाँ पर इनवैलिड एप्लीकेशन और रोल नंबर, चलिए मैं दोबारा से चेक कर लेता हूँ इसको।
तो जैसे ही आप दोस्तों यही फॉर्म भरे क्लिक करेंगे, ये ऑफिशियल आपका फॉर्म आपका इस तरीके से, ये जो स्टार्टिंग से आपने करेक्शन वगैरह किया था इसी तरीके का ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप लेफ्ट कॉर्नर में देखेंगे यहाँ पर एक आ रहा है download admit card दोस्तों, इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। Download admit card पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आपको ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसे ही मैं download admit card पर क्लिक करता हूँ, देखिए दोस्तों यहाँ तो एक तो आप अपना पहले आप देख पाएंगे कि किसका क्या है, तो यहाँ पर आपका ना, नाम दिखाएगा। सबसे पहले देख लेना आपका जो नाम होगा वो नाम यहाँ पर दिखाएगा, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर दिखाएगा। इसके, इसके बाद यहाँ पर नीचे आते हैं और download admit card पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप download admit card पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आपको खुलेगा। थोड़ी देर में आपका यहाँ पर ये जो इसी जगह आपका admit card, इसी जगह आपका admit card अभी दिखने लगेगा। एक सेकंड में देखना, थोड़ा सा ये नेट का थोड़ा सा हो सकता है इशू, इस वजह से आपका ओपन होने में थोड़ा सा हल्का सा एक दो सेकंड का टाइम ले थोड़ा, ठीक है ना। इस तरीके का आपका ये इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर ये देख लीजिए, यहाँ पर ये तीर का निशान दिया हुआ है ना डाउनलोड, यहाँ पर अगर आप लैपटॉप और उसमें है तो तीर का निशान इस पर, तो दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, डाउनलोड ये आपका हो जाएगा, ठीक है ना। आपके जो भी डाउनलोड वाला जो सेक्शन होगा यहाँ पर दिख जाएगा और डाउनलोड आपका ये हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों क्या होगा, जब आप mobile पर कर रहे होंगे तो आपकी एक चीज़ की प्रॉब्लम यहाँ पर आएगी। वो क्या प्रॉब्लम आएगी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्या होगा कि ये जो आप देख रहे हैं ध्यानपूर्वक देखिएगा दोस्तों, view generate D O C X A S H X. ये दोस्तों क्या होगा कि जब आप अपने mobile में कर रहे होंगे तो mobile में download नहीं हो रहा होगा, ये आ रहा होगा, इस तरीके की फाइल आ, आ रही होगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने mobile पर जाना है और वहाँ पर दोस्तों क्या करना है, डब्ल्यू पी एस, यहाँ पर मैं लिख के भी बता देता हूँ, W P S, W P S office के नाम से एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है ना। डब्ल्यू पी एस ऑफिस के नाम से प्ले स्टोर में जाना और डब्ल्यू पी एस ऑफिस के नाम से ये इस तरीके का ये डब्ल्यू पी एस सॉफ्टवेयर है जो आपको क्या करने कर लेना है, अपने mobile में प्ले स्टोर से download कर लेना है, ठीक है ना। यहाँ पर तो अभी मैं यहाँ पर download नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आसानी से ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर आप डब्ल्यू पी एस अपना सॉफ्टवेयर download कर लेंगे तो उस पर वो फाइल खुलेगी, क्योंकि वो डी ओ एस एक्स फाइल है, वो वहाँ पर ऐसे नॉर्मल pdf रीडर पे वो आपकी फाइल नहीं खुल रही होगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप, आप अपना आसानी से जो भी अब है अपना, ठीक है, आप अपना admit card आप आसानी से download कर पाएंगे विदाउट किसी भी प्रॉब्लम के। तो अगर फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, हाँ दोस्तों क्या करना है, आप इसे चाहें तो जा कर के अपना प्रिंट करवा लेना और आसानी से आप आपका, तो इस तरीके से आप देख भी सकते हैं। मैं वो आपको दोबारा से दिखा, देखिए दोस्तों ये सिक्योर अभी ये सूर्य प्रकाश जी हैं जिन्होंने अपनी शेयर किया था अपना सब कुछ, इस वजह से मैं उनका आसानी से दिखा पा रहा हूँ, ठीक है ना। इस तरीके से आप देख सकते हैं और आसानी से दोस्तों download कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ दोस्तों प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताएं, मैं अब आप सारे आपके डाउट्स, एक एक डाउट्स आपके क्लियर करूँगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।